तेरे ड्रीम्स। छह महीने से एक अटेम्प्ट, छह महीने से तेरे ड्रीम आगे बढ़ गए, छह महीने से तेरी शादी आगे बढ़ गई, छह महीने से तेरा सक्सेस आगे बढ़ गया। सोच भाई सोच, तेरे ड्रीम्स हर चीज से आगे बढ़ गए। अब नहीं किया तो कब किया यार? एक बार सोच के देख बॉस, तेरे फैमिली के बारे में एक बार सोच के देख, तेरे फैमिली के रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में। You all know आपके घर की सिचुएशन सिर्फ आपको पता है, सिर्फ आपको पता है आपके घर की सिचुएशंस क्या है। और आप नहीं हुए तो इसका इंपैक्ट कितना बड़ा होगा ये आपको समझ में नहीं आ रहा है अभी। माइट भी शायद एक दो साल तक जब आपको मैच्योरिटी आए तब समझ में आए, और तब तक शायद टाइम बहुत लेट हो जाए। अगर वही result तेरे को अंदर तक तोड़ सकता है पूरा का पूरा, तो क्या था एक फेल के result से पहले सोच के देख यार। तू हंसता था, बस वो वही कांड था। लाइफ का सीरियसनेस ना तुमको कभी ना कभी तो पता चलना चाहिए, और अब भी नहीं पता चला ना तो बॉस तुम किसी काम के नहीं। देर इज सर्टन एज जब तुमको ये चीजें न चाहते हुए भी एक्सेप्ट करनी पड़ती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज का बोझ उठाना पड़ता है। तुम किसी की इच्छा, अरे किसकी इच्छा होती है रिस्पॉन्सिबिलिटी का बोझ उठाने की? गिवन अ चांस सबको अच्छा लगेगा किसी बीच पे आराम से बैठे रहो, you know swimming pool में एक टब डाल के बैठे रहो, हाथ में एक जूस हो, आ हा हा। ये लाइफ ना सबको अच्छी लगती है, पर इस अच्छी लाइफ के लिए हर कोई उतनी अच्छी मेहनत नहीं कर सकता। You cleared CPT, you showed a courage. सोच, तेरे साथ जितने वाले थे आधों ने तो सीपीटी में ही दम तोड़ दिया। सीपीटी का अटेम्प्ट दिया, पास हुए तब छोड़ दिया कि आगे नहीं हो सकता, या सीपीटी कुछ पहला अटेम्प्ट देके फेल हो गए तो ही छोड़ दिया। तूने ipcc दिया, एक अटेम्प्ट दिया, फेल हुआ, shows you are a warrior, shows you are a warrior. ठीक है ना, जरूरी थोड़ी ना हर जंग जीती जाती है, पर इसका मतलब ये नहीं कि तुमको जंग लड़ते नहीं आता और तुम दोबारा जंग नहीं लड़ सकते। That shows you are a warrior and you can do it. और उसके लिए ना हर वॉरियर के लिए एक बहुत लंबी प्रैक्टिस लगती है, ताकि जब वो फाइनल जंग में जाए तो मार के आए, खा के ना आए। समझ में आ रही बात? तुमको डबल से मेहनत करनी, सुबह पढ़ने का, दिन में पढ़ने का, रात में पढ़ने का। अरे तुम्हारे को अगर कोई दोस्त आए भी ना टाइम पास करने के लिए, सब दोस्त दोस्ती के तेल लेने के लिए, be very selfish when you are at when you are at study. जो तेरा दोस्त रहेगा वो तेरे पे एक महीने बाद भी आएगा, फर्क नहीं पड़ता। और नहीं तो तेरे को पता चल जाएगा तेरे दोस्त कौन है। वो आया टाइम पास करने के लिए, बोले चल चाय पी के आते, you should say चल एक घंटा और पढ़ते फिर चलते। If this is your answer, वो उसको भी MOTIVATION देगा, तेरे को भी MOTIVATION देगा, and then you will work. Otherwise माँ बाप तो तुम पे ब्लाइंड भरोसा कर ही रहे रहे। तू इमेजिन कर, तेरी मम्मी को समझता क्या सीए में इंटर में क्या है? नहीं समझता। तेरे पप्पा को लेन देन है क्या तू काय में? नहीं, उनको सिर्फ result से मतलब है, बाकी वो देखते भी नहीं तू आके पढ़ रहा कि नहीं पढ़ रहा।
पर हाँ, वो हर वक्त इस बात पे जरूर कंसर्न्ड है कि क्या तू सही जा रहा है या नहीं जा रहा है। वो इस बात पे जरूर कंसर्न्ड है क्या तू सही जा रहा है या नहीं जा रहा।